हेलो दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं कि आप सौ साल से ज़्यादा जिएं, वह भी स्वस्थ और खुशहाल रहकर? अगर इस प्रश्न का जवाब हाँ है, स्वाभाविक रूप से हाँ ही होना चाहिए, तो आपको यह किताब मददगार साबित होगी। हेक्टर ग्रेसिया और फ्रांसिस मिरलस ने ikigai किताब लिखी है। ikigai एक जापानीज सीक्रेट कंसेप्ट है जो कि आपको लंबी आयु और जीवन में खुश रहने के बारे में बताता है। यह एक साइंटिफिक स्टडी है जापान के एक टाउन के मेंबर्स की, जहां सारे के सारे लोग सौ साल से ज़्यादा जीते हैं। यह किताब हमें बताती है कि किस प्रकार से जापानीज कंसेप्ट ऑफ ikigai को फॉलो करके आप अपनी ज़िंदगी का लंबा और खुशनुमा जीवन जी सकते हैं। जापान के ओकिनावा आइसलैंड पर रहने वाले लोग सबसे लंबी और खुशहाल ज़िंदगी जीते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO के अनुसार दुनिया के सबसे ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम पर है। लेकिन इसका क्या रहस्य है दोस्तों? इसका रहस्य है ikigai, जो कि एक जापानीज कंसेप्ट है। इसका मतलब है हमेशा व्यस्त रहने का आनंद। ikigai यानी आपके जीने की वजह, ikigai यानी आपके जीने का पर्पज़। हम सबको अपना ikigai ढूंढना बहुत ज़रूरी है। ऐसे कौन से घटक हैं जिनकी वजह से जापानीज लोग इतनी लंबी आयु तक जी पाते हैं? वह है स्वस्थ आहार, सीधा साधा रहन सहन, ग्रीन टी और उष्णकटिबंधीय वातावरण। जापान के ओकिनावा आइसलैंड पर ओगमी नाम का एक गांव है जहां के लोग सबसे लंबी उम्र जीने का रिकॉर्ड होल्ड करते हैं। ओगिमी गांव के लोग यह सब कर पाते हैं क्योंकि इन्होंने सामाजिक जीवन में ikigai की संकल्पना पूरी तरह से अपना ली है। उन्होंने ikigai को अपने जीवन का एक अविभाज्य अंग बना लिया है। आपके भीतर बसे हुए ikigai को ढूंढने के लिए आपको संयम रखना होगा। ikigai को अगर आप अपने जीवन का हिस्सा बनाते हैं तो फिर आपको जीवन में समाधान और आनंद मिलने से कोई नहीं रोक सकता। इससे आप एक अर्थपूर्ण ज़िंदगी जी सकते हैं। जापानीज लोगों में रिटायरमेंट नाम का कोई कंसेप्ट ही नहीं है। वह वही काम करते हैं जिससे वह प्यार करते हैं। उस काम को वह आखिरी दम तक करने में विश्वास रखते हैं। ikigai एक जापानीज शब्द है जिसका मतलब होता है रीजन फॉर बीइंग, जिंदा रहने का कारण, जिंदगी का पर्पज, आपके दुनिया में आने का रीजन। जापानीज मानते हैं कि हर इंसान का कम से कम एक ikigai होता ही है जो कि उन्हें खुद को समझने के बाद मिल पाता है। ikigai मिलना बहुत मुश्किल होता है, लोगों को पूरी ज़िंदगी निकल जाती है इसे ढूंढने में। आपका भी एक ikigai है। आगे आपको पता चलेगा कि कैसे आप अपना ikigai पा सकते हैं। What is the meaning of life? आपकी लाइफ का मीनिंग क्या है? यह सवाल कभी ना कभी हम सबको परेशान करता है। एक बार सोच कर देखिए, अगर आपको आपकी ज़िंदगी का मकसद मिल जाए, ज़िंदगी का वह मकसद जिसे हम ढूंढ रहे हैं, एक ऐसा मकसद जो ज़िंदगी भर आपकी खुशियों का कारण बन सके। इसी चीज़ को ढूँढने में मदद करती है ikigai, एक जापानीज कंसेप्ट जिसका मतलब है मीनिंग ऑफ लाइफ। अपनी ikigai को ढूँढने के लिए चार सवाल हम कर सकते हैं। तो पहला सवाल अगर लें तो पहला सवाल है व्हाट यू लव. यह सवाल शायद सबसे आसान है। सोचिए वह कौन सा काम है जो आपको सबसे अच्छा लगता है, आपको एनर्जी देता है, आपको मज़ा आता है जिसको करने में, आपको बोरियत या थकावट नहीं होती। यह कुछ भी हो सकता है जैसे gardening, painting, singing, cooking, teaching, reading या फिर ट्रैवलिंग, या फिर कह सकते हैं कि मेरी तरह बुक पढ़ना। तो इसके अंदर क्या है कि कोई भी ऐसा काम जो आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, यह आपके ऑफिस का काम हो सकता है, फैमिली का काम हो सकता है, या फिर कहें कि यह आपका पर्सनल इंटरेस्ट भी हो सकता है। बात करें दूसरे सवाल की तो दूसरा सवाल है what you are good at. तो आप कौन से काम में अच्छे हो, किस काम में आप एक्सपर्ट हो, आपके पास कौन सी स्किल है जिसमें आप नेचुरली पहले से ही अच्छे हो। यह हर एक के लिए अलग-अलग हो सकता है। ऐसी चीज़ जिसमें थोड़ी आपकी नेचुरल स्किल हो, परफेक्शन न भी हो, तो धीरे-धीरे वह काम आपको आ जाएगा। उसके बाद बात करें कि तीसरा सवाल ikigai के अंदर क्या लिया गया है, वो है ikigai को जानने के लिए विल यू गेट पेड. तो क्या आपको इस स्किल के लिए पैसे मिलेंगे। आपको कोई भी चीज़ करना पसंद हो सकता है, लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि इस चीज़ के लिए आपको पैसे दिए जाए। हो सकता है आपको घर की सफाई करना बहुत ही पसंद हो, लेकिन इस चीज़ के लिए आपको कोई दूसरा पैसे नहीं देगा। उसके बाद चौथा सवाल ikigai को जानने के लिए वो है व्हाट द वर्ल्ड नीड्स. चौथा सवाल यह पता करने के लिए है कि दुनिया आज की डेट में किस चीज़ की दुनिया को ज़रूरत रहती है। यह आप यह देखिए कि जो आपके पसंद है, क्या उनमें से लोगों को किसी चीज़ की ज़रूरत है, दुनिया को इनमें से क्या चाहिए जिनसे उनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो इसमें क्या है कि पहले सर्कल और दूसरे सर्कल के बीच जो कॉमन काम आते हैं वह आपका पैशन कहलाता है, यानी जो काम आपको पसंद है जिसमें आप अच्छे भी हो वही कहलाता है आपका पैशन। दूसरे सर्कल और तीसरे सर्कल के बीच जो का, कॉमन काम आते हैं वह आपका प्रोफेशन होता है, यानी जिस काम में आप अच्छे हो अगर उस काम का पैसा भी आपको मिल सकता है तो वह बन जाता है आपका प्रोफेशन। उसके बाद बात करें कि वोकेशन क्या होता है, तो तीसरे सर्कल और चौथे सर्कल के बीच जो कॉमन काम आते हैं वह आपका वोकेशन होता है, यानी जिस काम का आपको पैसा मिल सकता है उसी काम की अगर दुनिया को ज़रूरत भी है तो आपका वोकेशन यानी पैसा भी बन सकता है, पेशा भी बन सकता है।
What is mission? Mission की अगर बात करें तो चौथे सर्कल और पहले सर्कल के बीच जो कॉमन काम होते हैं वही आपका मिशन होता है। यानी दुनिया को जिस चीज़ की ज़रूरत होती थी आपको वही काम करना पसंद भी था, तो वह आपका मिशन बन जाता है। अब अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा काम है जो आपको करना पसंद है, आप दूसरों की अपेक्षा उस काम में अच्छे भी हो, फिर उस काम के लिए आपको पैसा भी मिल सकता है, आपके हिसाब से दुनिया में उस काम की लोगों को ज़रूरत भी है, तो ऐसे काम को जापानीज़ में कहा जाता है ikigai, जिसे अगर हिंदी में ट्रांसलेट किया जाए तो मतलब निकलता है जीने की वजह। अगर आपको एक हैप्पी और फुलफिल लाइफ जीना है तो आपको अपना ikigai ढूंढना ही पड़ेगा। जब आप अपनी लाइफ में अपना ikigai इन्वेस्ट करोगे तभी आप एक फुलफिल लाइफ जी सकते हो, वरना हमेशा ज़िंदगी में कुछ न कुछ अधूरा रह जाएगा। इन सब के लिए आपको पूरी ईमानदारी के साथ इन चार सवालों के जवाब ढूंढने होंगे। इसलिए इसको थोड़ा और आसान करते हैं, एक उदाहरण से और इसको समझते हैं। मैं अपना ही उदाहरण देकर समझाता हूँ। जैसे मुझे आर्टिकल लिखने का शुरू से ही शौक़ था, इसके लिए मैंने ब्लॉगिंग शुरू की, जिसमें हर दिन अपने आप को और अधिक निखारता मैं रहता हूँ। मेरे ब्लॉग से बहुत सारे लोगों को कुछ नया सीखने को मिलता है, यानी कि दुनिया को मेरे काम की ज़रूरत है, वह हमें हमारे काम के बदले में पैसे देते हैं। इसका मतलब मेरे लिए ब्लॉगिंग इन चारों कंपोनेंट्स को सेटिस्फाई करता है, इसलिए ब्लॉगिंग मेरी ikigai हुआ। आप भी क्या है कि आपका एम बनाइए, ऐसी चीज़ को फाइंड कीजिए जो पैशन, प्रोफेशन, वेकेशन और मिशन, इन चारों कंपोनेंट्स को सेटिस्फाइड करे। इन चारों कंपोनेंट के बीच में आपको अपना ikigai मिलेगा, यानी वह काम मिलेगा जिसे आप पसंद करो, जिसमें आप अच्छे भी हो, जिससे आपको पैसे मिले और उसकी दुनिया की वह काम ज़रूरत भी बना रहे। जब ये चारों चीज़ें सेटिस्फाइड होंगी तभी आप एक लंबी व बिना स्ट्रेस वाली सफल ज़िंदगी जी पाएंगे। एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। ikigai के लिए एम एस धोनी का example. M S Dhoni movie आप सभी लोगों ने देखी होगी। बचपन में पहले वह फुटबॉल में गोल कीपिंग करते थे, फिर उनको क्रिकेट खेलने का मौका मिला। उन्होंने बैटिंग और विकेट कीपिंग करना शुरू किया। क्रिकेट खेलना उनकी पसंद था, उसी में प्रैक्टिस करना शुरू किया। वह उसमें बेहतर बनते गए। क्रिकेट उनकी पसंद था और वह उसमें अच्छे भी थे, इसलिए फर्स्ट और सेकंड सर्कल के कम्बिनेशन से वो इनका पैशन बन गया। ऐसा ही सेकंड और थर्ड सर्कल का कॉम्बिनेशन के अनुसार हुआ। वह क्रिकेट में अच्छे थे, इससे उनको पैसा भी मिल सकता था, तो यह उनका प्रोफेशन बन गया। थर्ड और फोर्थ सर्कल का कॉम्बिनेशन के मुताबिक इंडियन क्रिकेट टीम को एक अच्छे कप्तान की ज़रूरत थी, साथ ही एक अच्छे विकेट कीपर की ज़रूरत थी। एम एस धोनी यह दोनों ही काम बहुत अच्छे तरीके से कर सकते थे। तो इस तरह से क्रिकेट उनका वोकेशन बन गया, यानी उनका पेशा बन गया। आप जितने भी पॉपुलर पर्सनैलिटीज़ को जानते हो, उन सभी ने अपना ikigai फाइंड कर लिया होता है, इसी वजह से वह इतने आगे होते हैं। ikigai को फाइंड करना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। इससे आप अपने काम में फ्लो स्टेट पा सकते हो। फ्लो स्टेट मतलब अपने काम में इतना डूब जाना कि दूसरी चीज़ मैटर ही न करे। ये फ्लो स्टेट ही आर्टिस्ट, एक्सपर्ट, जीनियस पर्सनैलिटीज़ की पावर होता है। अपनी ikigai ढूंढने का जो तरीका है, इसके लिए सबसे पहले आप एक बड़ा स्क्वायर बनाओ, उसे चार बराबर स्क्वायर्स में बांट दो। पहले स्क्वायर में लिखो, यह काम मुझे पसंद है, इसमें मैं एक्सपर्ट भी हूँ। इसमें आप वो सारी चीज़ें लिखो जो आपको करना पसंद है और आप उसमें एक्सपर्ट भी हो। दूसरे स्क्वायर में लिखो, यह काम मुझे पसंद है लेकिन मुझे अच्छे से करना नहीं आता, यानी कि ऐसे काम जिसे आप बहुत पसंद करते हो लेकिन वो आपको करना नहीं आते, लेकिन आपका दिल उस काम को करने के लिए बहुत करता है। तीसरे स्क्वायर में लिखो, यह काम मुझे पसंद नहीं है लेकिन इन्हें करना आता है, यानी ऐसी चीज़ें जिन्हें करना पसंद नहीं है लेकिन इस मजबूरी में करनी पड़ती है, जैसे आपको प्रोग्रामिंग पसंद नहीं है लेकिन जॉब में रहते इसे करना पड़ता है। चौथे स्क्वायर में लिखो, यह काम मुझे पसंद नहीं है, मुझे अच्छे से करना भी नहीं आता, यानी ऐसी चीज़ें जो आपको पसंद भी नहीं है, आप उसके एक्सपर्ट भी नहीं हो, फिर भी आपको मजबूरी में करनी पड़ती है। जैसे कि आपको अपना रूम साफ़ करना पड़ता है, रूम साफ़ करना आपको पसंद भी हो सकता है ना हो। इन्हें लिखने के बाद आप यह देखो, आप अपना ज़्यादातर समय किन कामों में बिताते हो, कितना समय उन कामों में बिताते हो जिसमें आप अच्छे भी हो और आपको वह काम पसंद भी है, कितना समय वह काम करते हो जो आपको पसंद नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो काम कर, करते हैं उन्हें पसंद नहीं होता है, उसे करने में ज़्यादा समय देते हैं, इसलिए उन्हें अपना पैशन नहीं मिल पाता, यानी कि नीचे वाले दो स्क्वायर में ज़्यादा समय बिताते हैं। आपको अपना पैशन ढूंढना है तो ऊपर वाले दो कामों में अपना ज़्यादा समय दे, देना ही होगा, बिना अपने जॉब को छोड़े हुए। आपको कोशिश करनी होगी ऊपर वाले कामों में ज़्यादा समय दें, इन कामों में उस पर फोकस करो।
जिन्हें आप ज़्यादा पसंद करते हो। इसे करने में मज़ा भी आता है, जिससे आगे चलकर आपको पैसे भी इन कामों से मिल सकते हैं। अगर आप ईमानदारी से इसे खोजोगे तो आपको अपना ikigai अवश्य मिलेगा। अब सभी के लिए एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक आपने इसे पढ़कर या सुनकर जो भी सीखा है वो पूरी बुक का अंश मात्र है। यदि आप भी स्वस्थ और खुशहाल रहकर जीवन जीना चाहते हैं तो हेक्टर ग्रेसिया की बुक ikigai को ज़रूर पढ़ें। धन्यवाद।